इस बार मौसम और बीमारी दोनों ने ही खरीफ फसलों को काफ़ी नुकसान पहुँचाया है और इसी नुकसान के कारण किसानों के चेहरे मुरझाए हुए हैं। लेकिन इस वक्त बाजार में जो कपास में धान के भाव हैं, उनमें किसानों को थोड़ी राहत मिली है। बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में भी वृद्धि होने की संभावना है। इस समय कपास का समर्थन मूल्य छह हजार तीन सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल है, जबकि बाजार में कपास की फसल के भाव दस हजार रुपये से अधिक है। पिछले साल गुलाबी सुंडी बीमारी की वजह से किसान कपास की फसल का उत्पादन कम करने लगे थे, जिसके चलते इस साल जींद जिले में कपास का रकबा पैंसठ हजार हेक्टेयर से घटकर चौंतीस हजार हेक्टेयर तक सिमट गया है। जुलाई में होने वाली ज्यादा बारिश ने भी कपास की फसल को नुकसान पहुंचाया है, जिसके कारण हजारों एकड़ फसल खराब हो चुकी है और बहुत से किसानों ने कपास की फसल की जुताई कर उसकी जगह धान की रोपाई कर दी है। हालाँकि जो कपास की फसल अभी शेष है, उसमें भी फसल ज्यादा ग्रोथ नहीं कर रही और फल फूल भी ज्यादा नहीं है, जिससे कपास का उत्पादन कम होने का अनुमान है। यदि भाव अच्छा रहा तो कम उत्पादन से होने वाला घाटा भर पाएगा। जानकारों का कहना है कि इस बार धान और कपास के भाव अच्छे रहेंगे। गुलाबी सुंडी के कारण इस बार कपास का रकबा कम हुआ है। यूरोपीय देशों से वहीं धान की बढ़ती मांग के चलते इसके भाव तेज हुए हैं, यानी आने वाले सीजन में कपास के साथ साथ धान की कीमतों में भी तेजी बनी रहेगी। Bureau report, market times TV.